पूरे एक हफ्ते के दिवाली ब्रेक के बाद आ गई हूँ फिर से आप लोगों के साथ में DIY का एक बहुत ही बढ़िया सा आइडिया लेकर। बट सबसे पहले आप लोग ये बताओ कि कैसी रही आपकी दिवाली। I hope आप लोगों ने बड़ा ही इंजॉय किया होगा। तो दिवाली अब जा चुकी है और जितने भी आइटम्स हमने बनाए थे दिवाली डेकोरेशन के, उन सभी को अच्छे से रैप करके बढ़िया से टिश्यू पेपर, न्यूज़पेपर में लपेट कर एक कार्टन में पैक करके रख देंगे, ताकि जब नेक्स्ट दिवाली आएगी तो हम इनका फिर से रीयूज़ करेंगे। हालांकि मुझे इन्हें पैक करके रखना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, मन करता है कि पूरे साल जैसे दिवाली पे डेकोरेट करके रखा था वैसे ही डेकोरेट करके रखूं, बट ये पॉसिबल नहीं है। बट एक चीज़ पॉसिबल है जो मैं करने वाली हूँ। मैंने कुछ दिए रख लिए हैं, उन्हें मैं अंदर नहीं रख रही हूँ और उनसे कुछ ऐसा बनाऊंगी जिसे पूरे साल हम अपने घर को डेकोरेट करेंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि हमने दियों से इसे बनाया है। तो मैंने कुछ नौ दिए ले लिए हैं और इन्हें पानी में तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया था, ताकि जब इनमें होल किया जाए तो वो इजीली हो जाए। स्क्रू ड्राइवर से हम इन छोटे वाले दियों में होल करेंगे। तो मैंने आठ दिए हैं वो स्मॉल साइज़ के लिए हैं और एक दिया जो लिया है वो बड़े साइज़ का लिया है। तो इस तरीके से मैंने इनके बिल्कुल सेंटर में होल बना दिया है और बड़े वाला जो है उसमें भी इस टाइप से यहाँ पे ना होल बना देंगे। तो ये कुछ हम लोग दिवाली पे जो अखंड जोत वगैरह लगाते हैं उसके लिए एक बड़ा दिया लेना होता है, जो हर साल हमारे घर में इतने सारे पड़े ही रहते हैं, तो उनका यूज़ करेंगे और बनाएंगे एक बहुत बढ़िया सा jhoomar. इस दिए के बिल्कुल सेंटर में निशान लगाने के लिए इसी के साइज़ का पेपर कट कर कर निशान लगा लिया है, ताकि जो छेद हम निकालें ना वो बिल्कुल सेंटर में निकले। और जो हमने आठ दिए लगाने हैं वो भी हमने बिल्कुल बराबर बराबर मार्क लगाया है, ताकि हमारा जो jhoomar है वो ऊपर नीचे ना हो, बिल्कुल सही से रहे, इसलिए मार्क जो है वो बिल्कुल बराबर से लगाना। तो दिए हम साइड में रख देते हैं और यहाँ सिर्फ दिए ही नहीं लगाएंगे, कुछ और चीज़ें भी बनानी पड़ेंगी इस jhoomar को डेकोरेट करने के लिए। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ silver foil, और ये पतला वाला silver foil है। और silver foil जो होता है ना, उससे किसी भी चीज़ की शेप बनाना बड़ा ही इजी होता है। जब हम इसे इस टाइप से प्रेस करते हैं तो बड़े ही आराम से आप जो भी शेप बनाना चाहो ना वो बन जाती है। तो मैं अपने गार्डन के लिए इस jhoomar को बना रही हूँ, इसीलिए मैंने छोटी-छोटी सी कुछ बर्ड्स बनाई है। देखो कितनी क्यूट लग रही है। हालांकि मैं सिर्फ एक ना मतलब एक शेप बना रही हूँ, आगे जो डिटेलिंग का काम है वो हम आगे Wall putty से करेंगे, बट एक बेस मिल जाएगा हमें Wall putty का काम करने के लिए। क्योंकि हम इसे डोरी में पिरोने वाले हैं तो पहले ही हम इसमें छेद निकाल देंगे। क्योंकि मैंने आठ दिए लिए हैं इसीलिए मैं आठ बर्ड्स बना रही हूँ। अब इस jhoomar में लगाने के लिए बीड्स बनाने पड़ेंगे, तो उसके लिए मैं silver foil से छोटी-छोटी सी बॉल्स बना रही हूँ और मैंने इसे थर्टी बनाया है, आप कम और ज़्यादा बना सकते हो। और इसके अंदर भी मैं पहले ही होल बना दूँगी क्योंकि हमें इन्हें भी पिरोना ही है। तो इस टाइप से पहले ही बना देंगे ताकि Wall putty जो है वो बाद में क्रैक ना हो। और कुछ और शेप्स भी बना लेंगे, तो इसके लिए मैं silver foil को इस टाइप से फोर टाइम फोल्ड कर रही हूँ और बराबर बराबर सी इसकी स्ट्रिप्स कट करके और इससे हम बनाएंगे थोड़े लंबे वाले बीड्स। तो silver foil लेने का यही फ़ायदा है कि एक तो हमें बढ़िया सी शेप मिल जाएगी, दूसरा हमारा जो jhoomar है वो बहुत हैवी नहीं बनेगा और Wall putty से काम करना भी इजी रहेगा, क्योंकि अगर आप पूरी Wall putty ले लोगे ना तो फिर जो jhoomar है ना उसका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, वो बहुत ही हैवी हो जाएगा। सारी शेप जो है वो रेडी हो गई हैं। अब करेंगे Wall putty का काम। तो मेरे पास में एक वुडन का बोर्ड पड़ा था, उसे मैंने ले लिया है ताकि Wall putty का काम इसी पे करूं और मेरी टेबल गंदी ना हो। साथ ही हम लेंगे एक बॉटल पानी, साथ में रखेंगे एक स्पून और बॉल में लेंगे Wall putty. और Wall putty जो है वो अच्छी ब्रांड की लेना बहुत ज़रूरी है, तो मैं बिड़ला Wall putty ले रही हूँ जिसे काम करना बहुत ही ईजी है और क्रैकिंग नहीं आती, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की Wall putty है। अब इसके अंदर हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसे हिलाते जाएंगे, हाथ बिल्कुल नहीं डालना है। इसे इतनी अच्छी तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम हिलाते जाएंगे और जब इसकी बॉल्स बनने लगेगी तब हम क्या करेंगे, अपने हाथों में लगाएंगे ऑयल और अच्छे से इसे ग्रीस करने के बाद फिर हम अपने हाथों में लेंगे Wall putty को और इसका एक बढ़िया सा डो बना लेंगे। और फिर हम फिर से, जैसे ये हाथ गंदे हो गए तो फिर से हैंड वॉश करेंगे और फिर से Wall putty पे ऑयल लगाकर और अच्छे से इसकी नीडिंग करेंगे और किसी भी वेट क्लोथ के अंदर हम इसे रैप करके रखेंगे। तीन से चार घंटे के बाद ये ड्राई होना शुरू हो जाती है और अगर हल्का फुल्का ड्राई हो जाए तो इसमें आप थोड़ा सा पानी मिक्स करो, थोड़ा सा ऑयल लगाओ और फिर से नीडिंग करो तो ये सॉफ्ट हो जाती है। अब जितनी हमें Wall putty चाहिए उतनी ले लेंगे और फिर बाकी को बचे हुए को हम इसे रैप करके रख देंगे। और इसे पेस्ट करने के लिए थोड़ा सा फेविकॉल में पानी मिक्स करके इसको बना लेंगे और टेलकम पाउडर जहाँ पे हमें इसे बेलना है वहाँ पे लगाकर और पीवीसी पाइप से मैं इसे बेल रही हूँ और इसकी छोटी-छोटी सी इस टाइप से रोटी जैसी बना लेंगे, बेल लेंगे और जो भी जैसे मैंने बर्ड बनाई है उस पर फेविकॉल लगाएंगे और इस Wall putty को रखकर इसको रैप करते जाएंगे। हाथों को बिल्कुल नीट एंड क्लीन रखना और इस टाइप से दबा दबा कर जब हम इसकी शेप बनाएंगे तो इजीली मतलब ये बन जाएगी। और थोड़ी सी जैसे शेप बन जाए तो हम उसे आ, मतलब थोड़ा ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे और उससे पहले हम इसके अंदर जो हमने होल बनाया था उसे वापस से बना लेंगे। और जब तक हमारी बर्ड सूख रही है ना तब तक हम क्या करेंगे कि एक पेपर पे मैंने एक लीफ जैसी डिज़ाइन बना ली थी और उसके ऊपर Wall putty को रखकर उसकी भी हम शेप देंगे और उसके अंदर भी होल बना देंगे।
और जो इतनी देर में हमारी जो बर्ड है वो सेमी ड्राई हो गई है। अब उसको डेकोरेट करने के लिए उसके विंग्स बना रही हूँ और उसके जो पंख बनाने के लिए मैंने एक पेपर पे पहले ही कटिंग बना ली थी ताकि सबकी बराबर बने। और फेविकॉल लगाएंगे और हमारे बर्ड के पंख हम लगा देंगे और उस पर भी कुछ डिज़ाइंस जो हैं वो clay मेकिंग वाले टूल्स जो आते हैं उनसे लगा देंगे। अब चिड़िया की हम चोंच लगाएंगे। तो मतलब छोटी सी चिड़िया है, हाथों में भी नहीं आ रही है, लेकिन देखो कितने नखरे हैं इसके। इसको भी बहुत अच्छे से रेडी होना है क्योंकि भाई अब हमारे घर को भी तो डेकोरेट करेगी ना ये। तो चलो इसको थोड़ा सा और इसमें डिटेलिंग डालेंगे, इसे डेकोरेट करेंगे। तो चलो इसे अच्छे से डेकोरेट कर देते हैं। तो इस टाइप से हमारी क्यूट क्यूट सी लिटिल बर्ड्स जो है वो रेडी हो गई है। अब हमने जो बीड्स बनाए थे आ, silver foil से, उनके ऊपर भी हम clay को रैप कर देंगे और अच्छी तरीके से इसे गोल गोल बनाकर इसके बीड्स बना लेंगे। और ये सारे पीस है ना बड़े ही लाइट वेट बन रहे हैं। बड़े वाले जो बीड्स हैं उन्हें भी बना लेंगे, उनके ऊपर भी कुछ डिज़ाइंस बना लेंगे। आप कोई भी शेप, कोई भी डिज़ाइन बना सकते हो। बारह से तेरह घंटे के लिए, मतलब रात भर के लिए इनको छोड़ दो, ये अच्छे से ड्राई हो जाते हैं। तो मेरी jhoomar के सारे पीसेस रेडी हो चुके हैं और ये सारे के सारे मैंने अच्छी तरीके से इन्हें ड्राई किया है और ये बहुत ही लाइट वेट भी हो गए और बहुत ही क्यूट भी लग रहे हैं। अब इन्हें हम कलर करेंगे और कलर करने से पहले हम न्यूज़पेपर बिछा लेंगे और उसके बाद मैं ले रही हूँ एशियन पेंट का terracotta कलर। आप चाहो तो कोई भी कलर में इसे पेंट कर सकते हो, बट मुझे तो ये जो terracotta कलर और मिट्टी का जो लुक होता है ना, ये बड़ा ही अच्छा लगता है। वैसे भी मैं इसे गार्डन में लगाने वाली हूँ तो वहाँ पे तो इस टाइप के jhoomar लगे हुए बहुत ही अच्छे लगते हैं। इस कलर की तीन से चार बार कोटिंग करने के बाद इसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आ गई है और ये वाटरप्रूफ भी होता है और इसका ना कलर बहुत ही अच्छा है और एक बड़ी अच्छी सी फिनिशिंग है इसके अंदर। और जो वाइट कलर से डिज़ाइन बना रही हूँ ना, ये मैं मैंने लिया है वाइट एक्रेलिक पेंट और इससे हम इसे डिज़ाइन बना देंगे। तो जितने भी बीड्स वगैरह हैं, जो भी डिज़ाइंस वगैरह हैं जिन पे आप चाहो उसी पे बना लो। और जैसे ये छोटी छोटी सी डिटेलिंग देना बड़ा ही मुश्किल हो रहा था, तो मैंने एक इस टाइप से एक फॉर्म शीट ली है और उसको मैं ये ट्रायंगल कट कर रही हूँ ताकि जो मेरा टाइम है ना पेंटिंग करने का वो कम लगे। तो इसके लिए मैं एक जुगाड़ कर रही हूँ। मैंने एक ट्रायंगल बनाया है और ईयर बर्ड्स के पीछे की साइड में मैं इसे यूँ पेस्ट कर दूँगी। तो मेरा एक मतलब ये इसको क्या क्या ही बोल सकते हैं, मतलब मैंने एक डिज़ाइन बना ली है और मेरा ये काम ना जो घंटों में होने वाला वो मिनटों में हो जाएगा। तो इस टाइप से देखो आप ट्रायंगल की शेप बन गई ना इजी से। तो इन सब दियों के ऊपर मैं इस टाइप से ना इसे रखती जाऊंगी और डिज़ाइन बनाती जाऊंगी। और ये ट्रायंगल क्यों, आप इसे स्क्वायर भी बना सकते हो, आप इसे सर्कल भी बना सकते हो। तो पेंटिंग करना हो गया ना सुपर इजी।
अभी यहीं पे पास में कहीं शादी हो रही है और बड़ा ही बैंड वैंड बज रहा है, तो पता नहीं आप लोगों को सुन रहा होगा कि नहीं सुन रहा होगा, बट बड़ा ही डिस्टर्बेंस हो रहा है। और इस टाइप से बड़ा जो दिया है उस पर भी मैं डिज़ाइन बना दूंगी। और देखो कितना इजी हो गया इसे बनाना। तो यहाँ पे मेरा काम हुआ सुपर इजी और ये जयश्री का जुगाड़ हुआ सक्सेसफुल। तो हमने यहाँ पे इसे बना लिया है और बर्ड को भी थोड़ा सा और डेकोरेट करेंगे। शादी वाले बड़े डिस्टर्ब कर रहे हैं भाई, बहुत लाउड बचा रखा है, हमारे जोधपुर में तो मना भी नहीं करते हैं। अच्छा, एक चीज़ भूल गई थी कि जो फॉर्म शीट थी उसे मैंने ग्लूगन से पेस्ट किया था। तो इस टाइप से हमारी क्यूट लिटिल बर्डी रेडी हो चुकी है, दिए भी बिल्कुल रेडी हैं और जितने भी पीसेस हमने बनाए थे इस jhoomar के लिए सारे के सारे रेडी हो चुके हैं। कलर ड्राई हो चुका है और बहुत ही प्यारा है। और ये सारे के सारे वाटरप्रूफ हैं, आप गार्डन में बिल्कुल आराम से लगा सकते हो, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। अब हम इन सबको असेंबल करेंगे, तो उसके लिए मैं ले रही हूँ इस टाइप का थ्रेड, बहुत ही मजबूत होता है और आप इसको इजीली नहीं तोड़ पाओगे, इसीलिए मैं इस टाइप का थ्रेड ले रही हूँ। और एक ले रही हूँ ये जो कर्टन्स लगाने वाले हुक होते हैं वो ले रही हूँ, उसे मैंने कट कर दिया और उसे यहाँ पे लगाएंगे ताकि हैंग करें तो डोरी वगैरह होती है उसको कट मतलब उसका डर होता है कि वो कट सकती है और मैं कोई रिस्क नहीं उठाना चाहती क्योंकि मैंने बड़ी ही मेहनत से इसे रेडी किया है। तो एक नीचे बीट लगाकर मैंने यहाँ पे इसे हैंग कर दिया। मुझे इसे खेलने में बड़ा ही मज़ा आ रहा है। और चारों तरफ जितने भी हमने होल किए हैं वहाँ पे हम इस टाइप से ये जितनी भी चीज़ें हैं उन्हें लगाएंगे। तो जैसे पहले बर्ड बीट लगाया, फिर बर्ड लगाई, फिर बीट लगा के फिर मतलब पहले ही हम रख कर एडजस्ट करके देख लेंगे। अब इसे पिरोने के लिए मैं क्या कर रही हूँ कि एक मतलब मास्किंग टेप लेकर, मास्किंग टेप का एक पीस लेकर इस टाइप से यहाँ पर हम आ, मतलब डोरी को लगाकर और एक बड़ी सारी सी नीडल जैसी तैयार कर लेंगे और फिर सारे पीस हम इसमें पिरोएंगे तो ये इजीली मतलब पिरोया जाएगा। तो चलो इन सब को रेडी कर लेते हैं। इस टाइप से दियों की आठ लटकन रेडी हो गई है। अब बड़े वाली जो दिया है उसके ऊपर हम सेट करेंगे और सेट करने के लिए हम इसे छोटा बड़ा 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 इस टाइप से रखेंगे और लेंथ जो है वो आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना। तो कैसा लगा आपको ये दियों से jhoomar बनाने का आइडिया? I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर से कर देना। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर से प्रेस कर देना। तो फिर मिलूंगी एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में अगले हफ्ते।